हलो फैंड्स मैं हूँ मनीस और आप देख रहे हो देशी फार्मिंग और यहां कर रहा हूँ मैं देशी पर फार्मिंग यानि कि देशी मुर्गी पालन तो दोस्त कमेंट बाक्स में एक राजेंदर जी ने सवाल पूछा है कि अगर हम हैचिंग करके बच्चों को निकालते हैं तो हम रोज रोज उन्हें वैक्सीन कैसे करेंगे और रोज रोज एक एक चूजे को कैसे समाल कर रखेंगे तो यदि आपका भी यही सवाल है तो आप इस वीडियो को सुरू से लाज तक जरूर देखिएगा मैं यहाँ पर आपको चूजे निकालने से ले करके उनको बढ़ा होने तक कैसे आपको मैनेज करना है वो इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूँ तो दोस्त वीडियो सुरू करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाओंगा यादि आप हमारे चैनल पर नए हूँ तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन आल पर प्रेस करें ताकि आने वाले मेरे सब भी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रह हूँ और उनको कैसे मैनेस करता हूँ सभी कुछ आप लोगों को सीरियल में आपको समझाने की कोशिस करता हूँ तो दोस्तों आप देख सकते हो कि यहाँ पर मैने हैचिंग के लिए कुछ अंडे लगाए हुए हैं और जब कि कुछ अंडों से चूजे भी निकल चुके हैं जो पहले अंडे लगे थे कुछ दिन पहले उनसे चूजे निकल चुके हैं तो उन्हें मैने इन बाक्स में रखा हुआ है तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि छोटे चूजे हैं बहुत ज़्यादा नहीं है मातर 6 चूजे हैं तो क्या इन 6 चूजे की देख रेक नहीं यह 6 पांच शे दिन के या साथ दिन के लगभग हो चुके हैं चूजे तो इनके लिए एक विवस्था है यहां पर थोड़ा सा पानी दाना लगा दिये तो पांच शे दिन तक इस तरह से आप बॉक्स के अंदर इनको इनकी देखभाल कर सकते हो थोड़ा सा पानी और थोड़ा दा ना इनको लगता जाता है और इनको शुरुआत में अगर देने के बात करें पानी में मैडिसिन में तो मैडिसिन जो है वो मैं आपको दिखाता हूं कि काउन सी मैडिसिन मैं इनको दे रहा हूं तो दोस्तो जब शुरुआत में चूजा निकलता है तो हम उसे विमरॉल देते हैं ठीक तो शुरुआत में आप इनको विटाइमिन्स दीजिए विमरॉल करके विटाइमिन्स आती है इसके लिए और भी विटाइमिन्स आती है तो आप इन छोटे चूजों को दो दिन तीन द चूज भी कर सकते हो तो फिर दोस्तो जब यह चूजा थोड़ा हो जाता है तो आप इनको दूसरी जगा पर सिफ्ट कर सकते हो इसके बाद दोस्तो आपके पास इस थरह का कोई भी कमरा हो ठीक है खुला हो या बंद हो ऐसा को जरूए नहीं क्योंकि जब शुरुआत में आट दिन दस दिन चूजे की ब्लूडिंग हो जाती है तो इस तरह कमरे में आप जितना स्पेस में वो टहल सके इसली उतने स्पेस में आप उनको रख सकते हो इसके बाद में जब यहां पर भी जगा आपको कम लगने लगे या फिर आपको लगे कि बढ़ हमारा बड़ा हो चुका है तो अब उसको आप दूसरे फार्म में आप उसको सिप्ट कर सकते हो तो दोस्तो जब चूजा निकलता ह है तो शुरुआत के 10 दिन या 15 दिन यदि ठंड का सीजन है तो 15 दिन तक लगबग आपने बॉक्स के अंदर ही उसकी ब्लूडिंग कर ली और यदि गर्मी का सीजन है तो 8 से 10 दिन आप उसको बॉक्स के अंदर रख सकते हो उसके बाद में आप वहां से इनको दूसरी जग इसके आसपास इनका टंपरेचर होना चाहिए रूम का जहां पर भी आप बढ़ को रख रहे हो तो इसके बाद में आप इस तरह के जाली वाले फॉर्म जहां पर आपने मुर्गी पालन के लिए जाली वाला फॉर्म बनाया होगा तो आप उस तरह के फॉर्म में आप लाकर से देना तो दूस्तों पहले ही मैंने एक और डी वीडियो बना रख़ा है जिसमें आपको एक दिन से लेकर के बड़ा होने तक एक दिन से लेकर के चूझे को बड़ा होने तक कैसे पालते हैं सभी कुछ उसमें ने बताया हुआ है उस वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बाक्स में दे दूंगा आपको उस वीडियो को इस दे वीडियो को देखने के बाद आप जरूर देख लीज़े तो आपको समझ में आएगा कि बर्ड को हम किस तरह से सुरू से लाश तक पालते हैं तो देखे जितनी भी आप मेडिसिन उनको देते हुए लिमिटेड मात्रा में एक बर्ड के हिसाफ से जितनी मेडिसिन देनी चाहिए आप उनको जहां पर जितना चूजा रखे हुए हो आप छुटे-छुटे पार्ट में आपको रखना होगा जैसे अभी 10 दिन का चूजा है और महीने भर का चूजा एक पार्ट में तो इस तरह से आपको अलग-अलग पार्ट बना रहे होंगे जितने चूजा आपके पास निकलता है जितना इस पेस है उस हिसाफ से आप पार्ट बना करके उन चूजों को आप रख दीजी तो दोस्तों जब आपका बड़ और भी बड़ा हो जाता है तो आप इस तरह के फार्म में आप उनको रख सकते हूँ जैसी भी आपके पास विदा हो केवल उनको आपको अधिक गर्मी और अधिक ठंडी से बचाना है अब यहाँ पर हम अगर बात कर रहे थे मेट सिंग की तो आप यहाँ पर जैसे कि आप देख ल रखा है इसकी बज़े से तब अलग-अलग इस तरह से आप जो भी फॉर्म है आप उनको पार्टिशन कर दीजिए अभी आपको चूज़े किस तरह से बड़ आपको किस तरह से रखने तो सिंपिल सी है जो एक महीने में जो चूज़े आप निकलते हैं आपके दस बीस पच अब हम बात करते हैं कि इनको हम वैक्सीन किस तरह से देंगे तो देखेए दोस्तो मैने वैक्सीन के लिए भी अभी जल्दी में वीडियो बनाया हुआ है उसका भी लिंक हम Sum一下 में दे देंगे तो आप उस वीडियो को देख लिजिएगा कि मैंने कैसे वैक्षिन की है वहां कोई दिक्कष नहीं आती है एजा कभी फ्यूचर कभी ऐसा हो जाता है कि अचानक कोई मेरे फॉर्म में बिमारी आ जाती है तो उस बर्ड को नुकसान हो सकता है तो दोस्तों यदि आप चाहते हो कि हमारी बर्ड जो है वो एकदम सेफ रहे तो आप इनको वैक्सिन कर सकते हो तो दोस्तों अब हम बात करते हैं कि vaccination हम bird को कैसे करेंगे देखिए जब हम चूजा निकालते हैं तो हमारे पास एक दिन से ले करके 30 दिन तक की bird होगा 30 दिन तक का हमारे पास bird होगा अब माले जी हमारे पास 100 bird 30 दिन में आपका निकला हुआ है ठीक है तो यहां पर आप इसको सुरुआत में जो की लसोटा की vaccine दी जाती है जो साथ में दिन वैसे दी जाती है लेकिन अभी आपके पास एक महीने के में 100 bird तैयार होगे तो आप उन 100 bird को लसोटा की vaccine आप दीजिए ठीक है इसके बाद में आप फिर उसको आप गुंबारों की vaccine कर दीजिए उसके बाद मे आपने गुंबारों की करी साथ तारीक के बाद में आपने 14 तारीक को लसोटा बूस्टर कर दी ठीक है तो 15 दिन में आपने इनकी vaccine कर दी इसके बाद में फिर next month आएगा तो next month में भी आपके पास 100 bird तैयार हो जाएगा फिर आप उनकी फिर से vaccine कर सकते हो आप मालिजे कि 100-200 की vaccine अगर आपको मिल जा रही तो ठीक है अधरवाइस 500 बर्ड की वी vaccine आप इनको कर सकते हो next month में आपके पास 100 बर्ड इधर होंगे जो की एक महीनिक होंगे और 100 बर्ड दूसरे महीनिक होंगे तो इन सभी को आप vaccine कर सकते हो सिर्फ खर्चा क्या आएगा थोड़ा सा इन पर खर्चा vaccine पर ज्यादा आजाएगा medicine सबकी same चलती है medicine आप इनको same दे सकते हो तो दोस्तों इसके बाद में हमारे पास जो बर्ड होता है कुछ बर्ड 500 ग्राम का होता है कुछ बर्ड एक किलो का होता है तो कुछ डेड़ किलो का भी हो जाता है बहुत सारे male होते हैं बहुत स एक केजी का है उसे एक partition में रखिए जो आपका 100 ग्राम से लेकर के 500 ग्राम तक की है उसे अलग partition में रखिए तो इस तरह से आप manage आसानी से कर सकते हो तो दोस्तों medicine की बात करते हैं कि medicine किस तरह से देना है आपको तो देखे दोस्तों जितना भी चूजा है जो साथ दिन के उपर है जितने के आपने vaccine किया है या फिर जितने आपके पास बर्ड हैं ठीक है टोटल को आप लिवर टानिक आप एक साथ दे दीजी ठीक है लिम्टेड मात्रा में सभी को एक साथ calcium और vitamin दे दीजी सभी को एक साथ antibiotic powder आप दे दीजी या भी जो भी medicine आप यूज करना चाह हो तो दोस्तों यह जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट पाक्स में जरूर लिखेगा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करिए चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करिए थांक्यू फार वाचिंग दिस वीडियो